Welcome back. Reuters पर न्यूज़ आई है कि सीसीआई ने ज़ोमैटो और स्विगी के फूड डिलीवरी कारोबार में नियमों का कुछ उल्लंघन पाया है। थोड़ा ये इसको ठीक करते हैं, फ्लैश को थोड़ा सा अजीब लग रहा है ये, लेकिन यहाँ पर थोड़ी दिक्कत है। ज़ोमैटो करीब करीब डेढ़ परसेंट नीचे, स्विगी का तो आज आईपीओ बंद हो रहा है, तो आज थोड़ा सा ख़राब खबर आ गई उनके लिए। वैसे आईपीओ तो खैर स्क्रिप्ट थ्रू कर चुका है यहाँ पर, आ, लेकिन खैर लिस्टिंग होगी तीन दिन बाद, तब देखेंगे कैसे लिस्ट होगा। चलिए अब बात करते हैं हमारे साथ हमारे बिग मार्केट वॉचेस हमारे एक्सपर्ट एल्केमी कैपिटल मैनेजमेंट के क्वांट हेड और फंड मैनेजर आलोक अग्रवाल जुड़ गए हैं। आलोक जी से बात करने में बहुत मज़ा आता है वैसे, और एक चीज़ मैं बता दूं वैसे, आलोक जी बहुत अच्छे फंड मैनेजर तो हैं ही, साथ ही मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं एक्चुअली, और हम एक ही बिल्डिंग में रहते हैं, इसलिए मैंने ये बात बताई नहीं थी, लेकिन सोचा इस बार शेयर कर दो।
अच्छा, फुल डिस्क्लोजर।
हाँ, डिस्क्लोजर कर दो। वैसे खैर ऑब्वियसली आप जैसे ये आप, आप जैसे मैं कह रहा हूँ कि आलोक जी का बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है मार्केट में पिछले बीस सालों का। आइए उनसे समझते हैं कि अब मार्केट में क्या करना है। आलोक जी गुड आफ्टरनून। तो क्या थोड़ा सा पैनिक है मार्केट में, थोड़ा डर है, ये जो एफ I S की सेलिंग आ रही है रिलेंटलेस, क्या अब हम स्टेज में आ गए हैं कि जितनी भी डोमेस्टिक बाइंग हो जाए वो उसको कॉम्पेंसेट नहीं कर पा रही है?
हाय अनुज, यस, ये तो देख रहे हैं हम that F I की काफ़ी सेलिंग है और uh, अगर मैं पिछले करीब छः हफ्तों का टोटल भी करूं तो रफली थर्टीन बिलियन डॉलर्स के आसपास एफ I बेच चुके हैं, तो वो काफ़ी बड़ा नंबर है। अच्छी बात यह है कि उनके सेलिंग के सामने उतनी ही बाइंग डी I S की भी हो रही है। तो एफ आई सेलिंग एक तरह से नेगेटिव तो होता ही है मार्केट के लिए, लेकिन सबसे खास बात मार्केट के लिए होती है कि ये वही समय था जब अर्निंग सीजन भी ऑन है, एंड अर्निंग्स के वक्त में अगर थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हो, वो भी ऐसे वक्त पे जब एफ I S भी सेल कर रहे हैं और वैल्यूएशंस भी चीप तो डेफिनेटली नहीं है, तो ऐसे समय पे थोड़ी सी दिक्कत तो रहती है मार्केट के प्राइसेस में, और वही हम देख रहे हैं। इंडाइसेस में तो करेक्शन थोड़ा बहुत दिख रहा है, लेकिन ब्रॉडर मार्केट्स में बहुत सारे स्टॉक्स पीक से 20-25% गिर चुके हैं।
तो सवाल फिर आलोक जी यही है, इतनी करेक्शन के बाद और जहां पर एफ I I कोई मौका नहीं छोड़ रहे पोजीशन काटने का, रिटेल की तरफ से अभी तक इंटरेस्ट बना हुआ है, क्या उनको भी थोड़ा सा एक पॉज करना चाहिए? क्योंकि you know हम ही एग्जिट दे रहे हैं उन सारे बड़े स्टॉक्स में, इन दिग्गजों को। अब वो बेच रहे हैं तो किसी कारण ही बेच रहे हैं।
नहीं, अगर मैं नंबर्स को पुटअप करूं तो जो तेरह बिलियन डॉलर एफ I S ने बेचा है वो इंडिया की मार्केट कैप के हिसाब से रफली पॉइंट टू फाइव परसेंट ही होता है।
और अगर एफआईआई की सेलिंग बाकी इमर्जिंग मार्केट्स में देखें तो वो भी लगभग इसी रेंज में है। तो कहने का मतलब ये है कि वो इंडिया सेल नहीं कर रहे, वो एक ब्रॉडर बास्केट इमर्जिंग मार्केट्स को सेल कर रहे हैं। सेकेंडली, पास्ट में 10-12 बार जब भी इस तरह से बड़ी सेलिंग आई है एफआईआई की, उसके बाद देखा गया है कि जैसे ही वो सेलिंग रुक जाए या कम हो जाए तो उस वक्त में शार्प रिकवरी भी आती है मार्केट्स में। तो अगर वो रिकवरी आने के चांसेस जो कि हमें हायर लगते हैं, बिकॉज इंडिया के ग्रोथ नंबर्स ठीक ठाक चल रहे हैं, नॉमिनल जीडीपी 10-11 परसेंट के आसपास डेफिनेटली रहना है। अर्निंग्स ग्रोथ कॉर्पोरेट साइड में थोड़ी नीचे आई है, तीन चार साल बड़े अच्छे नंबर्स आए भी थे, उसके बाद एक ब्रीदर, एक सांस ले रही है कॉर्पोरेट अर्निंग्स। हमें हमारा मानना है दैट कि कॉर्पोरेट अर्निंग्स ग्रोथ भी सेकेंड हाफ में और बेटर आएगी। इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छी चल रही है, तो पास्ट डेटा को देखते हुए मेरे हिसाब से रिटेल इन्वेस्टर्स बड़े स्मार्टली बिहेव कर रहे हैं बाय होल्डिंग ऑन और पैनिक ना करके। लेकिन जैसा आपने शुरू में कहा, जब प्राइसेस गिरते हैं तो कहीं ना कहीं दर्द तो होता है।
बिल्कुल डर तो है। आ, अच्छा आलोक जी, एक बात तो क्लियर है कि एफआईआई की जो सेलिंग है आ, उसमें काफ़ी जो हिस्सा है वो बैंकों को लेकर है, लार्ज प्राइवेट बैंकों को लेकर है। लेकिन ये एक सेक्टर है जहाँ पर ये कहा जा रहा है कि वैल्यूएशन अपीलिंग है, वैल्यू है यहाँ पर, तो कैसे अप्रोच करें स्पेशली प्राइवेट सेक्टर बैंक्स को?
तो अगर प्राइवेट सेक्टर बैंक्स देखा जाए तो मेन इंडाइसेस के लगभग थर्टी परसेंट के आसपास होते हैं और एफआईआई के पोर्टफोलियो में भी लगभग ये ज़्यादा एक्सपोजर थे। पिछले दशक में सबसे अच्छे करने वाले सेक्टर्स में प्राइवेट बैंक्स रहे, लेकिन जिस तरह से हम इसको देख रहे हैं, जो तीन मेजर फैक्टर होते हैं बैंक्स को एनालाइज करने के लिए, एक होता है क्रेडिट ग्रोथ, दूसरी होती है नेट इंटरेस्ट मार्जिन और तीसरी होती है क्रेडिट कॉस्ट। ये तीनों चीजें अगर अच्छे हो रहे हैं और बेहतर होने के चांसेस हों तो बैंकों के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन हो क्या रहा है, अगर क्रेडिट ग्रोथ के नंबर पे नजर डालें तो लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट पे लास्ट रिपोर्टेड नंबर आ गई है, जो कि अढ़ाई साल के लोएस्ट नंबर है। Net interest margin private banks के बड़े अच्छे हैं, लेकिन इसका बढ़ना बहुत मुश्किल लगता है, या तो इसी रेंज में रहेंगे या थोड़े कम जरूर हो सकते हैं। और तीसरी चीज आती है क्रेडिट कॉस्ट, जो कि पिछले दो तीन साल बहुत ही अच्छे रहे, लेकिन अगर इस अच्छे लेवल को मेंटेन कर पाए तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगर इस नंबर से क्रेडिट कॉस्ट थोड़े भी बढ़ते हैं तो ओवरऑल प्रॉफिट पे इम्पैक्ट आता है। यही कारण है जिसके लिए profit visibility, growth visibility private banks की थोड़ी कम हो गई है एंड इसी वजह से इसमें सेलिंग भी रिलेटिवली एक तो एफआईआई की होल्डिंग में भी है और सेकेंडली इनमें प्रॉफिट ग्रोथ विजिबिलिटी थोड़ी कम हुई है, इस वजह से भी इनमें सेलिंग है। तो कोई कारण है कि ये थोड़े सस्ते हुए हैं और क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे सेगमेंट है, बट जस्ट इनकी जब इनकी ग्रोथ विजिबिलिटी इंप्रूव होगी तो ही इनमें इंटरेस्ट ज्यादा दिखेगा।
तो आप ग्रोथ विजिबिलिटी का इंतजार करेंगे या फिर क्योंकि क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी है, सुधर रही है, अभी जब कोई देख नहीं रहा है, पोजीशन लेना शुरू करें, if you have to stay ahead of the curve?
If I have to stay ahead of the curve तो मैं ग्रोथ विजिबिलिटी इंप्रूव होने की वेट ज़रूर करूंगा ताकि जो फैक्टर्स हैं इंप्रूव हो पाए। इनमें से एक फैक्टर ज़रूर अच्छा हुआ है कि अभी तक हर फोर्टनाइट जो डेटा आता था उसमें deposit growth number credit growth number के काफ़ी पीछे रहती थी। इस बार के नंबर पे ही दोनों बराबर आ गए हैं, तो डिपॉजिट ग्रोथ वही ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट पे रह रहा है, लेकिन क्रेडिट ग्रोथ जो नीचे आनी थी उसके वजह से वो ऑलरेडी आ चुकी है। तो एक आध फैक्टर्स इंप्रूव जरूर हो रहे हैं, लेकिन मेरा मानना है कि जिन सेगमेंट्स में, जिन सेक्टर्स में ग्रोथ अच्छी दिख रही हो, क्योंकि इंडिया एक ग्रोथ मार्केट है और जब इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ इटसेल्फ ग्यारह परसेंट के आसपास हो तो कम से कम सेक्टर्स में चौदह पंद्रह परसेंट प्लस की ग्रोथ दिखाई दे एट अ रीजनेबल वैल्यूएशन, तो ही जाके उनमें रिस्क रिवॉर्ड अच्छा बनता है।
तो आलोक जी, आप इस समय फ्रेश पैसा कहाँ डाल रहे हैं, कहाँ आप सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ इस समय प्राइसिंग कर रहे हैं? Stock specific I am sure आप नहीं बात करेंगे, लेकिन थीम्स कहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहे हैं आप?
अनुज, ये जो साइकिल हमारी चल रही है, करंट ग्रोथ साइकिल इंडिया की एक कैपेक्स साइकिल है। इट इज, ये जो प्रीवियस डिकेड में हमने देखा, स्पेशली ग्लोबल फाइनेंशियल।